सो गाइस आज का कमेंट है यहाँ पर सुजैन भाई का और इनका कहना यह है कि रेडिएटर का आरएस कितना होगा भाई 10 एचपी का। तो यहाँ पर दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि जनरेटर में अगर आपके पास रेडिएटर ख़राब हो जाता है, टूट जाता है या फिर कहीं से भी लीकेज हो जाता है, अगर आप नया लेना चाहते हैं तो आपको कितना प्राइस में मिलेगा market में। 10 एचपी या फिर 12 एचपी या फिर बड़े जनरेटर के लिए भी मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि 14 एचपी का भी जनरेटर होता है, उसके लिए इंजन में अगर आप लगाते हैं तो कितने में मिल जाएगा आपको। और अगर आप यहाँ पर छोटा इंजन आपके पास है, जैसे कि 5 एचपी है, 8 एचपी है, तो उसके लिए आप कितने, मतलब कि यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि रेडिएटर आपको कितने में मिल जाएगा। तो ये हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो का अंत तक देखते रहिएगा। अगर हमारे चैनल में नए हैं तो नीचे जाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा और वीडियो को Like Share करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock चैनल। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर शुरुआती में जैसे कि छोटे इंजन से, जैसे कि पाँच एच पी, आठ एच पी लगभग सेम ही होते हैं, छोटा बड़ा उतना नहीं होता है, लग जाता है। तो मान लीजिए अगर आप पाँच एच पी से लेकर आठ एच आठ एच पी का बता देता हूँ अप्रोक्स प्राइस। तो अगर आप पाँच एच पी से आठ एच पी का लेते हैं तो बारह से पंद्रह सौ के आसपास में आपको मिल जाएगा market में इजीली। आप अपने market के हिसाब से जो है प्राइस जो है ऊपर नीचे हो सकता है, आप अपने market में पता कर लीजिएगा। ये मेरे market का प्राइस है, मैं अपने market का प्राइस बता रहा हूँ। लगभग बारह से पंद्रह सौ के आसपास में आपको मिल जाता है आठ एच पी या फिर सॉरी पाँच एच पी या फिर आठ एच पी इंजन में जो रेडिएटर लगता है वो आपको बारह सौ से पंद्रह सौ के बीच में आपको मिल जाएगा। हो सकता है क्वालिटी के ऊपर या फिर ब्रांड के ऊपर जो है वो कम ज़्यादा हो सके, तो अपने market में पता कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर 10 एचपी या फिर 12 एचपी के साथ। तो अगर आप 10 एचपी या फिर 12 एचपी के अगर आपके पास जनरेटर है और आपको उसमें रेडिएटर अगर आपके पास जो है वो टूट गया है या फिर फट गया है, जो भी हो गया है, तो अगर आप नया लेना चाहते हैं तो आपको market में पंद्रह से सत्रह सौ के आसपास में मिलेगा, दो हज़ार भी पड़ सकता है। तो market में जो है ऊपर नीचे हो सकता है प्राइस। ये मैं अपने market का प्राइस बता रहा हूँ, पंद्रह सौ से लगभग सत्रह सौ के आसपास मिल जाता है। कहने का मतलब यह है कि दो हज़ार के अंदर ही आपको मिल जाएगा दस एच पी या फिर बारह एच पी में रेडिएटर जो लगता है वो वाला, पंद्रह से दो हज़ार के बीच में आप मान लीजिए कि आपको मिल जाएगा इजीली। अब बात करते हैं उससे भी बड़े जनरेटर के बारे में, जैसे कि अगर आपके पास बड़ा एचपी का इंजन है, जैसे कि चौदह एच पी, सोलह एच पी भी होता है, तो यहाँ पर चौदह एच पी के अगर आपके पास है, बड़ा बारह एच पी से प्लस है इंजन, बड़ा इंजन है, तो आपको लगभग दो से ढाई हज़ार के आसपास में मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था कि यहाँ पर पाँच एच पी, आठ एच पी और यहाँ पर दस एच पी, बारह एच पी, चौदह एच पी इंजन के लिए आपको जो है अल्टरनेटर, सॉरी अल्टरनेटर नहीं, यहाँ पर Rediator Ka Price कितना होगा, जो कि हम उसमें पानी या फिर कूलेंट डालते हैं। यहाँ पर अगर आप कूलेंट और पानी मिक्स करके डालेंगे तो काफ़ी अच्छा चलता है और जो रेडिएटर का लाइफ है वो काफ़ी हद तक जो है बढ़ जाता है। तो आप अगर आप कभी भी जनरेटर अगर आप चलाते हैं तो रेडिएटर में आप पानी और कूलेंट ज़रूर डालिए। कूलेंट आप सस्ता वाला भी डाल सकते हैं जो कि डेढ़ डेढ़ सौ या फिर दो सौ में मिल जाता है। तो एक सीज़न या फिर एक साल आराम, एक सीज़न तो चल ही जाता है एक कूलेंट अगर आप डालते हैं। उसको फिर फाइनली उसको आप साफ़ कर दीजिए, फिर से आप नया कूलेंट और पानी डाल दीजिए, काफ़ी अच्छा चलता है। तो बस इतना ही, ज़्यादा बकवास ना करते हुए वीडियो को यहीं पर करते हैं एंड। वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में अगर अभी तक नए हैं तो नीचे जाकर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। और अगर इस वीडियो के थ्रू अगर आपको कुछ कमेंट करना हो या फिर इस वीडियो के लिए कुछ सुझाव हो या फिर कोई मिस्टेक हो या फिर जो भी है, नीचे जाके कमेंट जरूर से जरूर करिएगा, आपका कमेंट बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।